किसान खेतों में वापस चले जाएं कृषी कानून वापस हो रहे हैं नमस्कार मैं विश्वजीत कुमार पूरे एक साल बाद प्रधान मंद्री नैंदर मोधी ने राष्ट के नाम संबुधन में कृषी कानूनों के वापस होने की बात की है उन्हेंने कहा कि सायद मेरे ही तपस्या में कोई कमी रह गई होगी कि हम किसानों को समझा न सके वही किसी कानोन जो पिछले साल विपक्स के हंगामे के बीच में पास हो गया था प्रधान मंत्री ने देश के किसानों से माफी मांगते हुए खेतों में वापस जाने की अपिली की है मैं आज देश वास्यों से क्षमा मांगते हुए सच्चे मन से और पवित्र रदे से कहना चाहता हूँ कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी जिसके कारण दिये के प्रकास जैसा सत्य कुछ किसान भाईयों को हम समझा नहीं पाए आज गुरु नानक देवजी का पवित्र प्रकाश पर्व है यह समय किसी को भी दोस्त देने का नहीं है आज मैं आपको पुरे देश को यह बताने आया हूँ कि हमने तीन कुरुसी कानूनों को वापस लेने का रिपील करने का निरने लिया है आंदोलन की सुरुवात क्रिसी कानूनों के पास होने से सुरू हो गए थे जब तीन नॉमबर को हर्याना और पंजाब की किसानों ने दिल्ली चलो का अवान किया था उसके बाद 26 और 27 नॉमबर को देश के अलग-अलग हिसों से किसानों ने दिल्ली के और रोक करना शुरू कर दिया था इस बीच किसानों और सुरक्षा करिमियों के बीज धरब भी हुई किसानों को रोकने के लिए सरकों पे बैडिकेट्स लगाए गए उन पर आंसों गैस के गोले फेके गए तारें लगाई गई, सरकों पे कीले गाड़ी गई, सरकों पे गड़े खोदे गए लेकिन फिर भी किसान नहीं माने उसके बाद सरकार और किसानों के बीच कई बार बरतला भी हुआ लेकिन उसका कोई निसकर्ष नहीं निकला, किसी भी बात पर सहमती नहीं बनी। इस अंदोलन के करम में स्ताथ सौ किसानों की मौत हो गई, जिसमें लखिमपूर खेड़ी वाली हिंसा भी सामिल है। लेकिन अंतिता किसानों की जीत होई और प्रधान मंत्री ने क्रिशी कानूनों की वापस होने की बात की। क्या ये पहली बार है जब किसी सरकार को किसानों के सामने जुगना परा हो। जी नहीं। बात है 1988 की जब राजी अवगांधी सरकार में थी। उससे में भी एक बड़ा किसान अंदुलन हुआ था जिसकी अगवाई राकेश टिकेट के पिता बाबा टिकेट कर रहे थी। देश के 15 राज्यों के किसान 5 लाग की संख्या में दिल्ली पहुँचे थी। जहां दिल्ली के बिजय चौक से इंडिया गेट तक किसानों ने कबजा कर लिया था। जबकि उससे में संचार एवं परिवहन की सुवधा भी उपलब नहीं थी। किसान बैल गारियों में भर भर के देश के अलगला राज्यों से दिल्ली पहुँचे थी। और आजीब गांधी सरकार को आंदोलन के दवाब में आकर उनकी बातों को मानना पड़ा था। ये तो हो गई पुरानी बात अब नई बात करते हैं। क्या प्रधान मंतरी के कहने भर से क्रिशी कानून रद हो जाएंगे या वापस हो जाएंगे। जी नहीं। क्रिशी कानून को रद करने के लिए उन्हीं प्रक्रियाओं को फॉलो करना पड़ेगा जैसे क्रिशी कानून को बनाने के लिए किया गया था। यानि कि किसी भी कानून को बनाने के लिए जिन प्रक्रियाओं से होकर गुजरना पड़ता है वैसे ही रद करने के लिए भी प्रक्रिया होती है क्रिसी कानून को समाप्त करने के लिए संसद के दोनों सदनों में लोकसभा औरासभा में सरकार को बिल को पेश करना परेगा उसके बाद संसद के दोनों सदनों में सहमती के बाद इस बिल को पारित किया जाएगा पारित होने के बाद यह बिल राश्टपती जी के पास पहुचेगी जहां राश्टपती के मोहर के बाद एक नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा और बिल समाप्त हो जाएगी